हेलो फ्रेंड्स, हम अपने आज की वीडियो में शिक्षण अधिगम के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं मैंने सारे नोट डाउन कर रखे हैं, ठीक है। तो इन्हीं क्वेश्चंस को आपको अच्छे से पढ़ना है क्योंकि इन्हीं में से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। बस थोड़ा सा घुमा सकते हैं लेकिन क्वेश्चन यही रहेंगे, ठीक है। तो अगर आप मेन मेन क्वेश्चन पढ़ लेंगे तो आपको पता होगा कि अगर क्वेश्चन अलग भी देता है, थोड़ा हटके भी देता है, तो आप इनके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है आपका कि शिक्षण का अर्थ एवं उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। देखिए पहला चैप्टर था आपका कि शिक्षण का अर्थ एवं उद्देश्य, तो वही चैप्टर है ये और उसी का ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। शिक्षण का अर्थ बताना है, लेकिन शिक्षण से पहले मैंने आपको शिक्षा का अर्थ बताया है कि अगर शिक्षा के बारे में पूछा जाए तो शिक्षा का अर्थ क्या लिखेंगे आप। शिक्षा का अर्थ होता है सीखना या सिखाना। शिक्षा शब्द शिक्ष धातु में आ प्रत्यय लगने से बना है, ठीक है। शिक्ष धातु है संस्कृत की, इसमें आ प्रत्यय लगने से शिक्षा शब्द बना है। शिक्षा के लिए अंग्रेजी भाषा में एजुकेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एजुकेटम से हुई है, ठीक है। इसकी उत्पत्ति किससे हुई है? तो लैटिन भाषा के शब्द एजुकेटम से हुई है, जिसका अर्थ होता है अंदर से आगे बढ़ना, ठीक है। क्या अर्थ होता है? अंदर से आगे बढ़ना। अब हम बात करेंगे शिक्षण का। तो शिक्षण का अर्थ होता है सीख देना, सिखाना या ज्ञान देना। अर्थात एक ऐसी परिस्थिति है जिसमें एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को ज्ञान प्रदान किया जाता है। यह शिक्षक शिक्षार्थी की उपस्थिति में संपन्न होने वाली अंतःक्रिया है। इस अंतःक्रिया का माध्यम पाठ्य वस्तु है, ठीक है। पाठ्य वस्तु होगी तभी ये प्रक्रिया हो सकती है, ठीक है। अगर पाठ्य वस्तु नहीं होगी तो कोई भी शिक्षण प्रक्रिया नहीं हो सकती, ठीक है। और ये किसके बीच में होती है? तो एक शिक्षक होता है इसमें, एक शिक्षार्थी होता है, इनके बीच में होने वाली अंतःक्रिया है ये शिक्षण। अब शिक्षण के हम उद्देश्य देख लेते हैं। देखिए अर्थ हमने देख लिया, अब शिक्षण का उद्देश्य देख लेते हैं। तो पहला उद्देश्य है कि छात्र की मानसिक शक्तियों का विकास करना, ठीक है। आप शिक्षण के माध्यम से क्या करते हैं, टीचर क्या करते हैं कि जो छात्र है उसकी मानसिक शक्तियों का विकास हो सके, छात्रों में आत्मविश्वास बढ़ सके, ठीक है, उनका आत्मविश्वास जागृत हो जाए तथा उन्हें आत्मनुभूति के योग्य बनाना कि वो चीज़ों को समझ पाएँ। फिर है कि छात्रों को सीखने के लिए प्रेरित करना। और लास्ट है आपका कि छात्रों में वातावरण के प्रति समायोजन की शक्ति प्रदान करना, मतलब किसी भी वातावरण में जाएं वो खुद को समायोजित कर सकें, ठीक है। ऐसा नहीं कि अगर वो किसी गांव का लड़का है, उसे आपने अच्छे से समझाया, वो शहर में जा रहा है तो वो कंट्रोल कर लेगा, ठीक है, मैनेज कर लेगा खुद को। ऐसा नहीं कि डरा डरा सहमा सहमा दूर दूर रहेगा, अगर वो शिक्षित है तो, ठीक है। तो ये थे शिक्षण के उद्देश्य, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद कर लेना। जितने भी क्वेश्चन मैं इसमें करा रहा हूँ ना, अच्छे से रट लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा का व्यापक एवं संकुचित अर्थ से क्या तात्पर्य है, ठीक है। इनके बीच में अंतर भी पूछ सकता है कि शिक्षा का जो व्यापक अर्थ है और संकुचित अर्थ है, इन दोनों में अंतर क्या है। तो देखिए जो संकुचित अर्थ है इससे मतलब होता है कि जो भी शिक्षा विद्यालय में दी जाती है वो संकुचित अर्थ में आ जाती है, ठीक है। संकुचित अर्थ में शिक्षा विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा है, यह बालक को एक निश्चित समय में, देखिए अंतर क्या है कि ये बालक को एक निश्चित समय, इसका समय निश्चित है क्योंकि विद्यालय में आप एक निश्चित समय तक ही पढ़ेंगे ना, तो एक निश्चित समय में, एक नियोजित रूप में, मतलब प्लानिंग में, ठीक है, निश्चित शिक्षण विधियों और निश्चित पाठ्यक्रम के माध्यम से प्राप्त होती है, ठीक है। इसमें हर चीज़ निश्चित है, पाठ्यक्रम भी निश्चित है, शिक्षण विधियाँ भी निश्चित है, समय भी निश्चित है, हर चीज़ निश्चित है। संकुचित अर्थ में शिक्षा का संबंध केवल जीविकोपार्जन से होता है, मतलब संकुचित अर्थ में जो शिक्षा दी जाती है उसका मतलब है कि आप खाली व्यापार कर सकें और खुद को सेटल कर लें, मतलब आपको कमाई का साधन मिल जाए, ठीक है, आप कमाने लगें।
अतः यह शिक्षा बालक के सर्वांगीण विकास में विशेष महत्व नहीं रखती। क्यों नहीं रखती है? क्योंकि हर क्षेत्र का विकास नहीं हो रहा है, खाली आप पढ़ाई पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। निश्चित एरिया है, हर चीज़ के बारे में आपको ज्ञान नहीं मिल रहा है, आपको खाली उन्हीं क्षेत्र के बारे में ज्ञान मिल रहा है जिससे आप जीविकोपार्जन कर सकें, ठीक है। संकुचित शिक्षा को पुस्तकीय ज्ञान से प्राप्त विद्यालय शिक्षा भी कहा जा सकता है, जो शिक्षार्थियों को शिक्षकों से प्राप्त होती है, ठीक है। तो संकुचित अर्थ में आप शिक्षा समझ गए होंगे कि शिक्षा क्या होता है, कि ऐसी शिक्षा जो सिर्फ विद्यालय में हमें प्राप्त होती है, जो एक निश्चित समय में, नियोजित रूप में, निश्चित निश्चित शिक्षण विधियों द्वारा और निश्चित पाठ्यक्रम के माध्यम से प्राप्त होती है, तो ऐसी शिक्षा जो होती है वो संकुचित शिक्षा कहलाती है, ठीक है, संकुचित अर्थ में शिक्षा कहलाती है। अगर हम व्यापक की बात करें तो ये जीवन पर्यंत चलती है और हमें कभी भी किसी से भी शिक्षा प्राप्त हो सकती है। इसमें ना समय निश्चित है, ना ही इसकी कोई शिक्षण विधि है, ना ही कोई इसका पाठ्यक्रम है, ठीक है। जैसे आप बाबा दादी से कहानियाँ सुनते हैं तो उनके माध्यम से भी आपको शिक्षा मिल रही है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो पढ़ाई से रिलेटेड है कोई चीज़, ठीक है। तो ऐसी जो शिक्षा होती है वो व्यापक अर्थ में आती है। जैसे आपके अपने दोस्त से आपने पूछा कि गाने कैसे डाउनलोड करते हैं, उसने आपको बता दिया कि ऐसे गाने डाउनलोड होते हैं, ठीक है। तो वो शिक्षा जो आपको मिल रही है वो किस में आएगी? व्यापक शिक्षा में आएगी, ठीक है, उसका पढ़ाई से कोई संबंध नहीं है। तो देखिए, व्यापक अर्थ में शिक्षा जीवन आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है। एक व्यक्ति अपने संपूर्ण जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक जो भी सीखता है वो व्यापक अर्थ में आता है, वह सब कुछ व्यापक अर्थ में शिक्षा के अंतर्गत आता है। इस प्रकार व्यापक अर्थ में शिक्षा किसी निश्चित समय में, निश्चित पाठ्यक्रम में, निश्चित उद्देश्य में, निश्चित स्थान में, निश्चित शिक्षण विधियों में या व्यक्ति विशेष में किसी से बंधी हुई नहीं है, बल्कि ये एक व्यापक एवं मुक्त प्रक्रिया है, ठीक है। तो ये किसी चीज़ में इसमें कोई बंधन नहीं होता, जीवन पर्यंत आप कुछ ना कुछ सीखते हैं, वो सब शिक्षक के व्यापक अर्थ में आता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा दोनों में अंतर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शिक्षा त्रिमुखी प्रक्रिया है, इसके तीन स्तंभ कौन से हैं? तो देखिए याद रखिए, जो शिक्षा त्रिमुखी प्रक्रिया है किसने कहा था? तो जॉन डीवी ने कहा था, ठीक है। क्वेश्चन में आपसे एक नंबर में पूछ सकता है कि शिक्षा को त्रिमुखी प्रक्रिया किसने कहा है, तो जॉन डीवी ने कहा है। और दोमुखी किसने कहा था? तो वो कहा था एडम्स एवं रॉस ने, ठीक है। दोमुखी प्रक्रिया किसने कहा था? तो एडम्स और रॉस ने कहा था, ठीक है। दोमुखी में उन्होंने दो मुख कौन से बताए थे? पहला बताया था अध्यापक शिक्षक और दूसरा छात्र, ठीक है। लेकिन त्रिमुखी में जॉन डीवी ने इसे तीन भागों में बांटा, तीन स्तंभ बताए, कौन कौन से थे? पहला शिक्षक, दूसरा छात्र और तीसरा था आपका पाठ्यक्रम, ठीक है। शिक्षक, छात्र और पाठ्यक्रम तीन स्तंभ थे इसके, ठीक है। शिक्षा की त्रिमुखी प्रक्रिया में तीन स्तंभ थे, शिक्षक, छात्र और पाठ्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संप्रेषण का अर्थ, महत्व एवं आवश्यकता बताइए, ठीक है। महत्व और आवश्यकता एक ही चीज़ हो गई, तो शिक्षण का अर्थ बताना है आपको और महत्व बताना है। सिंपल शब्दों में समझ लेते हैं कि संप्रेषण को कहते क्या हैं। तो इंग्लिश में इसे कहते हैं कम्युनिकेशन, और कम्युनिकेशन का अर्थ क्या होता है कि एक दूसरे से बातचीत करना, ठीक है, अपने बात को दूसरों को समझाना और दूसरी की बातों को खुद समझना, ठीक है। अगर देखा जाए तो संप्रेषण शब्द इंग्लिश भाषा के कम्युनिकेशन शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द कम्युनिस से हुई है, ठीक है। किससे हुई है? कम्युनिस से हुई है, जिसका अर्थ होता है कॉमन।
ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई आपको। क्वेश्चन आएगा तो आप लिख देना कि कम्युनिकेशन शब्द का हिंदी रूपांतरण है जिसकी उत्पत्ति हुई थी लैटिन भाषा के शब्द कम्युनिस्ट से, जिसका अर्थ होता है कॉमन। कम्युनिकेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने भावों को साझा करते हैं, अर्थात सूचना का आदान प्रदान करना ही संप्रेषण कहलाता है। ठीक है, तो सूचनाओं का आदान प्रदान क्या कहलाता है? संप्रेषण कहलाता है। संप्रेषण के अंतर्गत दो या दो से अधिक व्यक्ति अपने भावों, विचारों एवं संदेशों का आदान प्रदान करते हैं। ठीक है, संप्रेषण में कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए। ठीक है, अगर दो व्यक्ति नहीं है तो संप्रेषण हो ही नहीं सकता, आप अकेले थोड़ा ना आपस में बात कर लेंगे। ठीक है, कम से कम दो व्यक्ति और दो से ज़्यादा हो सकते हैं, तो वो अपने विचारों को, भावों को और संदेशों को आदान प्रदान करते हैं, तो ये कहलाता है आपका संप्रेषण। अब हम देखेंगे संप्रेषण का अर्थ और महत्व, सॉरी अर्थ तो देख ही लिया, अब हम संप्रेषण का महत्व और आवश्यकता देखेंगे। पहली आवश्यकता और महत्व में क्या है कि विचारों का स्थानांतरण के लिए, ठीक है, अपनी बात, जो विचार हैं आपके दूसरों तक पहुंचाने के लिए हमें संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। दूसरा शिक्षा के लिए, अगर आपको शिक्षा चाहिए, ठीक है, तो आपको पढ़ना पड़ेगा, दूसरों की चीज़ों को समझना पड़ेगा, टीचर आपको जो समझा रहा है उसे समझना पड़ेगा। ठीक है, अगर कोई टीचर, जैसे मैं आपको तमिल में समझा रहा हूँ तो आप नहीं समझ पाएंगे ना, तो हमारे बीच में कम्युनिकेशन हो ही नहीं रहा, संप्रेषण हो ही नहीं रहा। ठीक है, अगर मैं तेलुगु में कुछ बोलने लग जाऊँ या बंगाली में कुछ बोलने लग जाऊँ, आप नहीं समझ पाएंगे। ठीक है, तो शिक्षा के लिए भी संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। मनोरंजन के लिए भी संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए आप फिल्म देख रहे हैं, आपको कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है, क्योंकि या तो वो बिहारी बोल रहा है, नहीं तो क्या नाम है आपका साउथ की कोई लैंग्वेज चल रही है, डब हुई नहीं हिंदी में, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो मनोरंजन के लिए भी संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। फिर है सामाजिक पारस्परिक प्रभाव के लिए। ठीक है, तो सामाजिक पारस्परिक, ठीक है, आपका जो समाज है उसमें अपनी बातें रखने के लिए, अपना प्रभाव दर्शाने के लिए भी संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। फिर है वैश्विक जानकारी के लिए, ठीक है, जो इंटरनेशनल न्यूज़ वगैरह आती हैं तो उनकी जानकारी के लिए भी आपको संप्रेषण की ज़रूरत पड़ती है। तो आप समझ गए होंगे कि संप्रेषण की क्यों आवश्यकता होती है और क्या-क्या इसका महत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संप्रेषण के घटक क्या हैं तथा संप्रेषण प्रक्रिया को समझाइए। देखिए, संप्रेषण के घटक पूछे हैं और संप्रेषण प्रक्रिया को समझाना है आपको कि कैसे कम्युनिकेशन चलता है। तो देखिए, आपको कभी भी अगर संप्रेषण का क्वेश्चन आता है और प्रक्रिया पूछी जाती है, तत्व पूछे जाते हैं, तो आप ये वाला फिगर बना देना, इससे क्या होगा, थोड़ा अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, जो भी आपकी कॉपी चेक करेगा उस पर थोड़ा अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। देखिए, इसमें प्रक्रिया कैसे चलती है, सबसे पहला होता है आपका प्रेषक। प्रेषक का इंग्लिश में कहते हैं हम इसे कम्युनिकेटर। कहने का मतलब जो संदेश भेजता है, जैसे आप अपने दोस्त को संदेश भेज रहे हैं, ठीक है, तो आपने अपने दोस्त को संदेश भेजा तो आप क्या हो जाएंगे, प्रेषक हो जाएंगे, ठीक है, कम्युनिकेटर हो जाएंगे। आपने संदेश भेजा है तो संदेश क्या है, मैसेज। ठीक है, अब आप किसी ना किसी मीडियम से तो भेजेंगे ना, ठीक है, कोई तो मीडियम होगा, कोई तो माध्यम होगा जिसके माध्यम से आप भेजेंगे। हो सकता है आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेज रहे हो, हो सकता है आप डाक के माध्यम से मैसेज भेज रहे हो, हो सकता है आप टेलीग्राम पे भेज रहे हो या इंस्टाग्राम पे भेज रहे हो। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी एक माध्यम है ना, इंटरनेट माध्यम है। ठीक है, इंटरनेट के माध्यम से ही आप चीज़ों को भेज रहे हैं, या मेरी बात आप तक पहुँच रही तो यूट्यूब माध्यम हो जाएगा। ठीक है, तो एक माध्यम होता है। और फिर होता है अचीवर, ग्राही, मतलब मेरा दोस्त क्या हो जाएगा यहाँ पर, ग्राही हो जाएगा। ठीक है, अचीवर, क्योंकि उसे मैसेज हम भेज रहे थे और उसे मैसेज मिला है।
ठीक है, अगर वो मैसेज को पढ़ लेता है, समझ जाता है, तो वो क्या करेगा, फीडबैक देगा हमें। ठीक है, हम जो भी मैसेज करते हैं तो आप फीडबैक देते हैं ना कमेंट्स में, तो वैसे ही वो फीडबैक मिलता है। ठीक है, आप कुछ ना कुछ उस वीडियो के बारे में बताते हैं कि हाँ वीडियो अच्छा लगा है, इसमें ये कमी थी, ये, ठीक है, हर चीज़ बताते हैं, तो वो फीडबैक होता है। ठीक है, तो फीडबैक कैसे मिलता है, फिर वापस कम्युनिकेटर को मिलता है, जो भी मैसेज भेजता है उसे मिलता है। तो ये फिगर टोटल बनता है। ठीक है, तो यही सारे तत्व हो जाते हैं संप्रेषण के। मुख्यतः तीन तत्व होते हैं, प्रेषक, संदेश और ग्राही। ठीक है, मुख्यतः तीन तत्व होते हैं और वैसे ये पांचों तत्व हैं। ठीक है, प्रेषक भी है, संदेश भी है, माध्यम, ग्राही और प्रतिपुष्टि, सारी चीज़ें, यही प्रक्रिया होती है टोटल, और यही तत्व कहलाते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में आप लिख सकते हैं। पहले तो ये फिगर बना देना, उसके बाद लिख देना कि प्रेषक किसी संदेश को भेजता है किसी ना किसी माध्यम से, वो ग्राही के पास पहुंचता है, तो ग्राही अपना फीडबैक प्रेषक को देता है। ये चीज़ आपको लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संप्रेषण कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो संप्रेषण के कितने प्रकार होते हैं इन्हें बताना है आपको। तो संप्रेषण दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, एक होता है शाब्दिक संप्रेषण, जिसे हम लोग इंग्लिश में वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं, और दूसरा होता है आपका अशाब्दिक संप्रेषण, जिसे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। शाब्दिक में दो चीज़ें आती हैं, मौखिक या लिखित। पहले तो ये समझिए शाब्दिक होता क्या है। जब शब्दों के माध्यम से हम संप्रेषण करते हैं तो वो शाब्दिक संप्रेषण कहलाता है। और शाब्दिक संप्रेषण क्या होता है, जब हम शब्दों के माध्यम से ना करके किसी इशारे के माध्यम से, ठीक है, टच करके, ठीक है, आंखों के संपर्क से जो भी संप्रेषण करते हैं वो आता है आपका अशाब्दिक संप्रेषण में। शाब्दिक में दो आते हैं, मौखिक और लिखित। जो बातें हम बोलकर, ठीक है, बोलकर वाद विवाद कर कर अपनी बातें दूसरों तक पहुंचाते हैं तो वो कहलाता है आपका मौखिक कम्युनिकेशन। लिखित कम्युनिकेशन क्या होता है, मतलब लिखित संप्रेषण क्या होता है, तो जब आप किसी भी चीज़ को, अपने विचार को, अपनी वाणी को, जो भी चीज़ होती है जो आप कहना चाहते हैं दूसरे से, लिख कर बताते हैं, ठीक है, लिखने के माध्यम से बताते हैं, तो वो कहलाता है आपका लिखित संप्रेषण। ठीक है, तो ये शाब्दिक वाला आपका कंप्लीट हो गया। अशाब्दिक में क्या है, अशाब्दिक में तीन चीज़ें आती हैं। पहला आता है वाणी संकेत। ठीक है, आप इशारों के माध्यम, सॉरी इशारे नहीं आएंगे इसमें, वाणी के माध्यम से मतलब है कि कोई ना कोई आवाज़ निकाल कर, आपने देखा जंगलों में जो जनजातीय लोग रहते थे वो कुछ ना कुछ आवाज़ निकालते हैं किसी जानवर की, किसी की, तो इसके माध्यम से अपनी चीज़ों को दूसरों तक पहुंचाते हैं, तो वो कहलाता है आपका वाणी संकेत। फिर है स्पर्श संपर्क। ठीक है, आप टच करके, जो आपने देखा कि आप जो बोल नहीं पाते हैं तो वो क्या करते हैं, स्पर्श करके कुछ चीज़ों को बताते हैं। ठीक है, तो वो आता है स्पर्श संपर्क में, अपनी बात ही तो पहुंचा रहे हैं दूसरे तक, कम्युनिकेशन तो हो रहा है ना यहाँ पे भी। फिर तीसरा है आपका चक्षु संपर्क या मुख मुद्राएं। ठीक है, मुंह बना बना कर आप कुछ ना कुछ बताना चाहते हैं कि आप गुस्सा हैं, कि आप खुश हैं, ठीक है, ऐसी चीज़ें बताते हैं ना, तो ये आता है आपका अशाब्दिक संप्रेषण में। ठीक है, तो शाब्दिक में दो थे, मौखिक लिखित, और अशाब्दिक में तीन थे, वाणी संकेत, स्पर्श संपर्क, और तीसरा था चक्षु संपर्क या मुख मुद्राएं। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं संप्रेषण दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि प्रभावी संप्रेषण के तरीके क्या हैं। ठीक है, तो मेथड मेथड बताने हैं आपको प्रभावी संप्रेषण की, कि कैसे आप अपना संप्रेषण जो कम्युनिकेशन है उसे प्रभावी बना सकते हैं। देखिए, पहला है कि संप्रेषण आदेशात्मक ना होकर निर्देशात्मक होना चाहिए। मतलब संप्रेषण आप जब बात कर रहे हैं दूसरे से तो ऐसा ना लगे कि आप आदेश दे रहे हैं, ऐसा लगे कि आप निर्देश दे रहे हैं। ठीक है, आदेश और निर्देश में अंतर होता है।
ठीक है। दूसरा कि कक्षा का वातावरण, अगर अब क्लास की बात हो रही, क्लास के पर्सपेक्टिव से हम पढ़ रहे हैं ये सब चीज़ें, तो संप्रेषण जो क्लास में होता है, कम्युनिकेशन जो क्लास में होता है, तो क्लास का जो वातावरण है वो कठोरता एवं नीरसता युक्त ना होकर सरलता सहजता से परिपूर्ण होना चाहिए। मतलब क्लास का जो वातावरण है, जो एनवायरनमेंट है, वो कठोर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चे डर रहे हों, टीचर से प्रश्न ही ना कर रहे हैं, ठीक है, प्रश्न नहीं पूछ रहे हैं, नीरस से बैठे हैं एकदम, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सरल होना चाहिए, बच्चे सहज हों पढ़ने को लेकर और वो चीज़ें पूछें टीचर से, ठीक है, तो ऐसा होना चाहिए। तीसरा कि प्रभावी संप्रेषण के लिए छात्रों की व्यक्ति भिन्नताओं को ध्यान में रखना चाहिए। मतलब हमें ध्यान में देना चाहिए कि छात्र की व्यक्ति भिन्नता कैसी है, ठीक है, उसकी बुद्धि स्तर कितना है, ठीक है, अगर वो बहुत ज़्यादा होशियार है तो उस हिसाब से उसे रखना चाहिए, ट्रीट करना चाहिए, अगर बहुत वीक है तो उसे उस तरह से ट्रीट करना चाहिए, ठीक है, तो हर चीज़ को ध्यान में रखना चाहिए उसकी। फिर है कि प्रभावी संप्रेषण के लिए शिक्षण के उद्देश्य को स्पष्ट एवं विशिष्ट होना चाहिए। मतलब आप जिस चीज़ के लिए संप्रेषण कर रहे हैं तो आपका जो उद्देश्य है वो स्पष्ट होना चाहिए कि बच्चों को आपको क्या सिखाना है, ठीक है। आपने एक उद्देश्य बना लिया कि बच्चों को हमें यहाँ तक सिखाना है आज, तो वो कैसे सिखाएंगे, आपके उद्देश्य अगर क्लियर होंगे तो आप अच्छे से संप्रेषण कर पाएंगे, अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्रभावी संप्रेषण के लिए संप्रेषण एक तरफा नहीं होना चाहिए। एक तरफा से मतलब है ऐसा नहीं कि टीचर ही बोलता जा रहा है, बच्चे सिर्फ सुन रहे हैं, ठीक है, बच्चे अपनी तरफ से कम्युनिकेट ही नहीं कर रहे हैं, तो ये एक तरफा हो जाता है। और प्रभावी आपको संप्रेषण चाहिए तो होना चाहिए कि टीचर भी बोलता जाए और बच्चे भी सुने और बच्चे भी जवाब दें उसका, ठीक है, तब प्रभावी संप्रेषण होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इस प्रभावी संप्रेषण के, तो इन्हें आप अच्छे से याद कर लें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि
व्यक्तिक भिन्नता का सिद्धांत तथा करके सीखने के सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए। देखिए व्यक्तिक भिन्नता के बारे में मैंने आपको अच्छे से बताया है, कई वीडियो भी मैंने इसके ऊपर बनाई है, तो आप देख सकते हैं। व्यक्तिक भिन्नता कहते किसे हैं, तो किन्हीं भी दो व्यक्तियों का परस्पर एक सा ना होना व्यक्तिक भिन्नता कहलाता है, ठीक है। अब दो व्यक्ति एक जैसे कैसे नहीं होंगे, हो सकता है उनका कलर अलग हो, हो सकता है उनका बुद्धि स्तर अलग हो, हो सकता है बोलचाल में अलग हो, ठीक है। तो कई रीज़न हो सकते हैं कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग होगा, ठीक है, रंग रूप, कलर, बुद्धि स्तर, तो कई स्तर पर वो अलग होगा एक दूसरे से, ठीक है। तो यही कहलाता है व्यक्तिक भिन्नता। तो जब भी टीचर को शिक्षा देनी है तो व्यक्तिक भिन्नता का ध्यान रखना चाहिए, उसे ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे का बुद्धि स्तर कितना है। मान लिया वो कौन सी श्रेणी में आ रहा है, मान लिया उसका आईक्यू है, मंद बच्चों की श्रेणी में आ रहा है या उससे भी नीचे आ रहा है, या वो प्रतिभाशाली की श्रेणी में आ रहा है, तो उस हिसाब से उसे शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है। तब शिक्षा जो आप देंगे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी और बहुत अच्छी होगी, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए शिक्षण में। फिर दूसरा है करके सीखने का सिद्धांत। करके सीखने का सिद्धांत ये कहता है कि बच्चों को मौका देना चाहिए कि वो चीज़ों को करके सीखें। जो करके सीखते हैं तो वहाँ पे जो ज्ञान होता है, वो जो ज्ञान मिलता है उन्हें वो स्थायी होता है, ठीक है। और करके सीखना पर किसने और बल दिया था, तो थॉर्नडाइक ने भी दिया था, ठीक है, जॉन डीवी ने भी दिया कि बच्चों को करके सीखने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए कि वो खुद करके सीखेंगे। आपने देखा है साइंस में आप खुद प्रैक्टिकल वगैरह करते हैं तब चीज़ों को सीखते हैं, और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम खुद स्वयं करते हैं तब हम चीज़ों को अच्छे से याद रख पाते हैं और अच्छे से कर पाते हैं। इसलिए करके सीखने का सिद्धांत का बहुत ज़्यादा महत्व है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा में शिक्षण सूत्रों की क्या उपयोगिता है। ठीक है, उपयोगिता पूछी है शिक्षण सूत्रों की शिक्षा में। तो देखिए शिक्षण सूत्र कैसे कहते हैं, शिक्षण कब प्रारंभ करें, कैसे करें, बच्चों का ध्यान कैसे आकर्षित करें, शिक्षण सामग्री का प्रयोग कब और कैसे करें आदि कठिनाइयों का समाधान करने के लिए मनोवैज्ञानिकों व शिक्षण शास्त्रियों ने अपने अनुभवों व विचारों को सूत्र के रूप में प्रस्तुत किया, जिन्हें शिक्षण सूत्र कहा जाता है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि शिक्षण सूत्र किसे कहते हैं कि जितने भी मनोवैज्ञानिक थे और शिक्षा शास्त्री थे, इन्होंने इनके जो एक्सपीरियंस थे, जो अनुभव थे और जो विचार थे, उन्हें सूत्रों के रूप में प्रस्तुत किया था, जिन्हें शिक्षण सूत्र कहा जाता है। ठीक है, अगर इसकी उपयोगिता पूछी जाती है तो उपयोगिता में आप लिख सकते हैं कि शिक्षण सूत्र हमें बताते हैं कि हमें शिक्षण कब प्रारंभ करना चाहिए। दूसरा पॉइंट लिख देना कि शिक्षण कैसे प्रारंभ करना चाहिए, ये भी शिक्षण सूत्र में बताते हैं। बच्चों का ध्यान कैसे आकर्षित करना चाहिए, कैसे बच्चों को अच्छे से अच्छी चीज़ों को समझाना चाहिए, ठीक है, और शिक्षण सामग्री का कब प्रयोग करना चाहिए और कैसे प्रयोग करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें शिक्षण सूत्र बताते हैं। ठीक है, तो शिक्षण सूत्रों की शिक्षण में बहुत ज़्यादा उपयोगिता है, ऐसे बना बनाकर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ज्ञात से अज्ञात तथा विश्लेषण से संश्लेषण की ओर शिक्षण सूत्र को समझाइए। ठीक है, तो शिक्षण सूत्रों को आपको समझाना है ज्ञात से अज्ञात और विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। पहले है आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर। देखिए, इस सूत्र के अनुसार शिक्षक को बालकों को पूर्व ज्ञान को जांचकर उसी के आधार पर उन्हें नया ज्ञान देना चाहिए, अर्थात उसे पहले भी बातें बतानी चाहिए जिन्हें वह जानता है, फिर उस विषय वस्तु पर आना चाहिए जिसे वह नहीं जानता, क्योंकि सर्वथा नवीन तथ्य बच्चों के लिए कठिन होते हैं। तो ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र क्या बताता है, पहले वो चीज़ें बच्चों को बताओ जो जिनके बारे में बच्चों को पहले से पता है। ठीक है, आप कोई भी नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं क्लास में, तो उस चैप्टर से उस चीज़ को निकालो जो बच्चे पहले से चीज़ को जानते हैं। जैसे आप खरगोश की कहानी सुनाने जा रहे हैं, ठीक है, खरगोश और कछुए की, तो आप पहले पूछिए कि खरगोश कैसा दिखता है, कछुए कैसे दिखते हैं, आप पहले से जानते हैं कि नहीं, आपने किसी ने देखा है कि नहीं देखा कि खरगोश कैसे चलता है, ठीक है, तेज़ कौन चलता है दोनों में, ऐसे करके आप पहले उनसे बातें कीजिए, उसके बाद उस कहानी को पढ़ाइए। तो इससे क्या होगा कि जो बच्चे जिन चीज़ों को नहीं जानते, ठीक है, तो आप वो चीज़ें उन्हें समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी, लेकिन जिन चीज़ों चीज़ों को वो पहले से जानते हैं तो वो चीज़ें उन्हें क्लियर हो जाएंगी, तो वो अच्छे से चीज़ों को समझ पाएंगे। ठीक है, तो ये शिक्षण सूत्र यही कहता है कि पहले बच्चों को पूर्व ज्ञान को जांचो कि उन्हें पहले से कितनी चीज़ें पता है उसके बारे में, ठीक है, उसी के आधार पर उन्हें नई चीज़ें बतानी चाहिए। और जो विश्लेषण से संश्लेषण की ओर है, ये क्या कहता है, तो इस सूत्र के अनुसार किसी घटना या तथ्य की जानकारी पहले समग्र रूप में कराकर फिर उसके विविध भागों को व्याख्या व विश्लेषण द्वारा स्पष्ट किया जाना चाहिए। तत्पश्चात उन भागों या खंडों को आपस में जोड़कर पूरी जानकारी कराकर निष्कर्ष पर पहुंचना चाहिए। शिक्षण में विश्लेषण और संश्लेषण दोनों आवश्यक हैं। कहने का मतलब है आप क्या करिए इसमें कि पहले तो पूरी घटना बता दो, जैसे कोई घटना घटी है तो आप क्या करते हैं, पूरी घटना बताते हैं किसी भी इंसान को, उसके बाद उसके बाद क्या करते हैं कि उसे छोटे छोटे भागों में तोड़ तोड़ कर उसके बारे में बताते हैं, और फिर क्या करते हैं, पूरी घटना को एक साथ सुनाकर उसका निष्कर्ष निकालते हैं कि इसमें क्या निष्कर्ष निकल रहा है इस घटना का। तो यही कहलाता है आपका विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। इसमें आपको क्या करना है, पहले पूरी जानकारी देनी है, ठीक है, घटना बतानी है, पूरी जानकारी देनी है बच्चों को। उसके बाद फिर क्या करना है, उसके छोटे छोटे भागों में उसे डिवाइड करना है, उसकी व्याख्या करनी है, ठीक है, एक एक करके चीज़ों को समझाना है। जैसे आप कविता वगैरह जो टीचर सुनाते हैं तो पहले क्या करते हैं, पूरी कविता पढ़ देते हैं, उसके बाद उसके छोटे छोटे भागों की व्याख्या करते हैं, ठीक है, उसे विश्लेषण करते हैं उसका, उसके बाद उन खंडों को जोड़कर उसकी पूरी कविता का जो निष्कर्ष निकल रहा है वो बच्चों को बताते हैं। तो ये कहलाता है आपका विश्लेषण से संश्लेषण की ओर शिक्षण सूत्र, ठीक है। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने ये दोनों इंपॉर्टेंट रखे हैं इसमें। तो ये वीडियो यहीं पे मैं कंप्लीट करता हूँ। सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, कौन-कौन से क्वेश्चन इसमें मैंने बनाए हैं, पूरी बुक से मैंने बना दिए हैं क्वेश्चन, ठीक है। इतने बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। 40 नंबर तो आपके कहीं भी नहीं है अगर ये सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे, और 40 से ऊपर नंबर आपको लाने हैं तो आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा अच्छे से कॉपी रखना है आपको, ठीक है, अच्छी राइटिंग लिखनी है और अच्छे से चीज़ों को करेंगे तो आराम से आपके 40-45 नंबर आराम से आ जाएंगे, ठीक है। तो तैयारी करते रहिए, लगे रहिए, और जो भी क्वेश्चन अगर आपको टफ लगता है कोई तो मुझे बता दीजिएगा, मैं उसका आंसर दे दूंगा आपको। देखिए प्लेलिस्ट आप देख लीजिएगा, इस सब्जेक्ट की काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस उसमें पड़े हुए हैं। उसमें जो शिक्षण सूत्र वाला वीडियो है उसे आप पूरा देख लेना, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसमें एक प्रकृति की ओर शिक्षण सूत्र है, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सरल से कठिन की ओर, प्रश्नोत्तर विधि, ये सारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो प्रीवियस ईयर मैंने पेपर कराए हैं उनमें भी कुछ क्वेश्चन बहुत ठीक थे, तो उन्हें भी अच्छे से देख लेना। लेकिन ये क्वेश्चन सारे आप तैयार कर लेंगे तो 40 नंबर आपके आराम से आ जाएंगे, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। और 40 से ऊपर लाने हैं आपको तो थोड़ा अलग करना पड़ेगा और बच्चों से, ठीक है, जिसमें आप स्केच का यूज कर सकते हैं, हेडिंग अच्छी लिख सकते हैं, ठीक है, कुछ डायग्राम बना सकते हैं, तो इससे अच्छे नंबर मिल जाएंगे आपको। And thank you so much for watching this video.